नमस्कार साथियों, मैं लूणाराम और आप देखना शुरू कर चुका है मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज। आप अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि पुलिस ने एक साधु को गिरफ्तार कर रखा है। जी हाँ, एक साधु पुलिस की गिरफ्त में है। अब इस उम्र का बुजुर्ग साधु आखिर पुलिस ने इसे क्यों गिरफ्तार किया है और इस साधु ने क्या जुर्म किया है, क्या अपराध किया है कि इसे पुलिस को गिरफ्तार करना पड़ा। तो ये जो आरोपी है साधु, ये चौदह साल से फरार चल रहा था। जी हाँ, ये जो साधु है आरोपी, ये चौदह साल से फरार चल रहा था और इसने दुष्कर्म का अपराध किया है। चौदह साल पहले जालोर के आहोर थाना क्षेत्र में इसने दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया था और जिसके बाद ये फरार हो गया और लगातार फरार चलता रहा। अब पुलिस की गिरफ्त में ये नहीं आ सके, इसलिए इसने अपना जो हुलिया है वो बदल दिया। जी हाँ, इसका आरोपी का नाम है मक्काराम देवासी। इसने अपना हुलिया इसलिए बदल दिया कि वो पुलिस की गिरफ्त से बच सके, पुलिस की गिरफ्तारी से बच सके, क्योंकि इसने दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया था और दुष्कर्म की वारदात को अंजाम देने के बाद ये फरार हो गया था। और आहोर पुलिस, क्योंकि आहोर पुलिस थाने में मामला दर्ज हुआ था, एफआईआर दर्ज हुई थी इसके खिलाफ, तो इसकी तलाश चल रही थी, लेकिन आरोपी फरार हो गया और फिर पुलिस से बचने के लिए आरोपी ने साधु का वेश ले लिया और लगातार चौदह सालों तक साधु बनकर ये जो आरोपी है मक्काराम देवासी, ये फरारी काटता रहा और किसी भी कानों कान खबर तक नहीं लगी। जब पुलिस की गिरफ्त में ये आरोपी नहीं आ सका तो पुलिस ने इस आरोपी के लिए एक हजार का इनाम भी घोषित किया ताकि इस आरोपी को गिरफ्तार किया जा सके। इनामी आरोपी मक्काराम देवासी अब पुलिस की गिरफ्त में। इसे पाली जिले से आहोर पुलिस ने गिरफ्तार किया है और ये दुष्कर्म का आरोपी है, चौदह साल से फरार चल रहा था, जिसे गिरफ्तार किया गया है।